हलो स्टुडेंज वेल्कम तो यौर ओन चैनल स्कोल बूस्टर आज हमको इनया पॉपिक स्टार्ट करने नहीं जा रहा है जैसे कि आपने थम्नेल में देखा हां हां बिल्कूल थम्नेल में जो आपने देखा सिलेबस रिडैक्शन के बारे में उसके बारे में आपको आज बत में क्या क्या सिलेबस जो है वो रिडिस किया है डीटेलिंग में आपको बता हूंगा साथ-साथ में कौन-कौन से एक्सराइज वगे रहे है जो की पूरी तरह से स्टुडेंट्स कैंसल आउट है ओमिट किये गए है फाइन सिलेबस से बाहर निकाल गए है वीडियो को पू अब यहां पर सजेक्शन में मैं डाला हुआ है आप वहां पर जाके वह वीडियो भी जरूर देखिए डीटेल में वहां पर बताया गया है कि क्या क्या चीज़े आपको पढ़नी है और कौन सी चीज़े पूरी तरह से छोड़ देनी है चलिए बढ़ते हैं यहां पर की तरफ करेक्ट ओके सबसे पहले फॉर्स चेप्र युक्लिट्स डिविजन लेमा मतलब यह वाला जो पार था दिविजन वाला पार ठीक है युक्लिट्स डिविजन करेक्ट वही डिमेंडर आता था और फिर हम चैक करते थे वह वाले क्वेशन नहीं आएंगे कुछ भी यह आएगा वहां से ओके सब्सक्राइब बढ़ते तो सब्सक्राइब एक्ससाइज 2.3 जो है वह पूरा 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 कैंसल मतलब एक्ससाइज 2.3 में जो जो टॉपिक से स्टुडेंट्स वह आपको करने की जरुरत नहीं है क्योंकि वह जो है रिमूव है कैंसल है आगे ट्वेंटी-ट्वेंटी-वन में ठीक है ना मतलब जावाट ऐसे तरह करोगे ट्वेंटी-वन में मांच में उसमें क्रॉस मल्टिप्लिकेशन मेथड के उपर जित्रें भी कोश्यन वह नहीं आएंगे ओके बड़ते हैं कॉट्टिक एक्वेशन जिसका सब्सक्राइब बह प्राप्लेम्स जो है वो बंगु हो गया है लो सबुस्द अबर्बम whales strah घ्रम को पाई जिसके और दिए three years ndagiffência स्क्षण में अब वो भडनी रहेंगे यह वर्खूर को चूड ano कौर्ण पर उद्वर यहां पर मैंना एक्जांबल्स बताया है रिवरबोड वाले जो रहते हैं अब सिंद डाउंस्ट्रेम वह वाले कुशन नहीं रहेंगे नेट्स एपी अरिफ्रमेटिक प्रोग्रेशन हलागी बहुत इजी चेप्टर है बट फिर भी यहां से जो है डेली लाइफ प्रॉब्ल उसमें उशन नंबर 15 से लेकि 20 तक जो ताइप के कौशन जे वह नहीं आएंग्गे आपके इक्ञांस में वह टाइप के कौशन एपी नहीं आएंगे सुडेंगे बिलकुल जहां दीचेगा exercise 5.3 कोशन 15 से लेकि 20 तक जो टाइप के वह नहीं आएंगे वह रिमोव है आगे और बढ़ते हुए coordinate geometry में area of triangles वाना जो topic है उससे related जो भी questions है students वो नहीं आएंगे और exercise 7.3 पूरी तरह से cancel है पूरी तरह से वो remove हो चुका है ये साल के लिए अगले साल का तो पता नहीं but COVID-19 की वज़े से ये साल के लिए exercise 7.3 removed point और बढ़ते है triangles triangles में क्या है triangles में area of similar triangle जो है वो topic removed है area of similar triangle similarity वारी जो बात है correct वो removed है वो topic साथ साथ में theorem 6.6 and theorem 6.9 theorem 6.9 that is Converse of Pythagoras theorem जो है वो remove किया गया है और साथ में exercise 6.4 जान से देखिए exercise 6.4 students पूरी तरह से remove है उससे जो भी questions rated है वो भी exams में नहीं पूछे जाएंगे आपके हाँ बहुत ही खुशी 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 की लहन बहुत ही कुश हो गई students ओके ये था हमारा first section बढ़ते हम next section की तरफ मतलब आधे chapters हमने cover किये है और आधे chapters हम यहां पर देखते हैं है ना construction construction में क्या removed है जादर construction से सारे types जो है वो रहते है बट एक type जो है वो remove किया गया है ये साल that is construction of triangle to similar given triangle यह triangle है यहां पर okay construction to triangle चलिए वही इसको सही कर जो triangle है मुझे दूसरा triangle बनाना होता है वो type का जो conception है वो exam में नहीं आने वाला है वो topic पूरी तरह से removed हो गया है अब introduction to trigonometry trigonometry की तरफ बढ़ते हैं हम find ratios defined as 0 degree or 90 degree जो है वो नहीं आएंगे जो 0 degree or 90 degree वाले ratios जो है angle के वो नहीं आएंगे trigonometric ratios of complementary angles जो है वो भी remove कर दिया गया है सुडेंट्स है complementary angle sin 90 minus theta cos 90 minus theta correct complementary angles वाला जो topic है वो भी remove कर दिया गया है बहुत से students खूश होंगे और बहुत से students दुखी होंगे fine sad भी होंगे कि अरे ये chapter तो हमने पढ़ गया quality equation तो हमने पढ़ लिया पूरा पूरा pair of linear equation in two variable पढ़ लिया trigonometry से स्कूल में start हो चुका है या बहुत सी case में स्कूल में खदम ही हो गया गा online जो तुम्हारा चल रहा है हां तो उदास होने की बात नहीं है students अगर आपने पढ़ लिया है तो कोई problem नहीं है अगर आप ये higher classes में science opt करते हैं fine mathematics opt करते हैं तो कहां पर trigonometry बहुत ही यूज होने वाला है और physics में भी यूज होगा trigonometry ठीक है तो आपने पढ़ लिया है extra पढ़ लिया है extra knowledge waste कभी नहीं यादा students हां बहुत से students बोलते होंगे sir हम तो science नहीं commerce लेने वाले है हमारा तो बल्ले बल्ले हो गया okay आगे बलते हैं exercise 8.3 students do remember 8.3 पूरी तरह से जो है वो remove हो चुका है exercise 8.3 वो से एक भी question नहीं आएगा और वो exercise से related जो भी questions है fine वो बिल्कुल नहीं आएंगे मतलब वो questions जो भी topic से related है topic भी in short omitted है यानि की cancel out है next is areas related to circles fine areas related to circles में क्या होगा problem related to central angle, central angle 120 degree वाला जो एंगल रहता है central angle circles की case में fine subtrend करता है वीश में angle 120 degree okay ऐसे questions जो है वो नहीं आएंगे ऐसे topic से question नहीं बनेंगे आपके areas related to circles में okay अब बलते हैं mensuration की तरफ that is surface areas and volume surface areas and volume mensuration वाले part में first time of course first time वाला topic remove students को बहुत ही परेशान करता है first time तो परेशानी students आपकी दूर हो गई specially maths की दुश्मनों को first time जो है वो परेशान करता है maths के दुश्मनों खुशी मनाओ because first time of course topic जो है वो रिमूव हो चुका है and exercise 13.4 उसमें जो भी questions है या उसमें जो भी topic से questions है वो पुरी तरह से remove है मतलब वो topic भी साथ साथ में remove है most probably first time से questions होंगे next is statistics statistics में क्या remove हुआ है step deviation method step deviation method जो है वो remove हुआ है mean calculate करने का step deviation method remove हुआ है and दुसरा cumulative frequency graph cumulative frequency graph मतलब वो ही cumulative frequency दी होती है आपको graph बनाना होता है हाँ वहाँ पे students बहुती confused होते है क्या ले कैसे ले काया करे तो वो जो है remove हो चुका है साथ साथ में exercise 14.4 जो है वो भी remove हो चुकी है fine मतलब इस से related कोई भी question या यह type के कोई भी questions नहीं आएंगे चाहे वो examples में given हो या फिर other reference books में given हो exercise 14.4 से जो भी related topic से वो नहीं आएंगे fine चलिए students बहुत से बच्चे खुश हुए होंगे कि yes हमने यह topic पढ़ा ही नहीं है अभी तक हम बच गए हाँ और बहुत से students दुखी हुए होंगे आ रहे या राल हट यह topic तो मुझे पढ़ना ही नहीं था यह तो cancel हो गया students उदास मत हो यह अगर आप ने एक्स्टा पढ़ लिया है वह आगया आपको कभी भी helpful हो सकता है चाहे आप science ले चाहे आप commerce ले ना क्योंकि commerce में भी अभी maths आने लगा है fine okay तो हम भी यहां पर start करेंगे physics वाले पार्ट से correct physics वाले पार्ट से यानि कि description में links डाले हुए है और सार साथ में suggestion में भी videos डाल रहा हूं जरूर आप देखेगा okay all the best